लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद कांग्रेस जो है अब एक्शन मोड में आ गई है। प्रदेश के तमाम इलाकों में जो कार्यक्रम है वो किए जाएंगे। कल देर शाम जो है विधायक दल की बैठक हुई थी। बैठक में तमाम विधायक और कांग्रेस के नवनिर्वाचित सांसद भी जो है वो मौजूद थे। इस वक्त हमारे साथ हरियाणा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष उदयभान जी मौजूद है। उदयभान जी, अब लोकसभा चुनाव तो खत्म हो चुका है, अब विधानसभा चुनाव में किस तरीके से जो है वो अब जनता के बीच में जाएंगे?
हम तो हमेशा ही जनता के बीच में रहते हैं और विधानसभा के चुनाव में पूरी मजबूती के साथ में कांग्रेस एकजुट है। और आप ये देखोगे कि भाई अभी ये लोकसभा के जो रिज़ल्ट आए हैं, आप पिछले 2019 में भारतीय जनता पार्टी की 57.7 परसेंट वोट थी, वोट शेयर, और कांग्रेस का 29.1 था, यानी कि साढ़े अट्ठाईस परसेंट वोट शेयर उनका फालतू था। और अब इस चुनाव में हमारा हाईएस्ट है पूरे इंडिया के अंदर 47.6 परसेंट वोट शेयर हमने हासिल किया है और BJP का 46.1 है, यानी 1.5 डेढ़ परसेंट हमारा वोट शेयर फालतू है। पिछले लोकसभा में BJP की 79 विधानसभा सीटों पर लीड थी, हमारी केवल 10 पर थी, एक पे जेजेपी की थी। हम 10 से बढ़कर के 46 पर पहुंचे हैं, वो 79 से घट करके 44 पर पहुंचे हैं। और जब सीधा सा है, हमने साढ़े अट्ठारह परसेंट का गेन किया है, उन्होंने 11 परसेंट लूज किया है अपना। तो इस तरह से कांग्रेस का बहुत बेहतरीन इसमें परिणाम आया है। पांच सीटें हमने लिए हैं जहां जीरो थी हमारी। और आप ये समझ सकते हैं कि जब ये 79 पे थे और इन्होंने 75 पार का नारा दिया और सारे मीडिया ने बड़े जोर शोर से प्रचारित किया था उस नारे को, फिर ये 40 पर अटक गए थे, 79 पे 40 पर अटके थे, अब 44 पर हैं, तो अब इनको 20 सीटों पर अटकेंगे, 22 भी आधी आधी सीट भी नहीं मिलनी।
सर, जो जो संगठन को लेकर BJP सवाल उठाती थी, कांग्रेस का तो संगठन नहीं है, हमने पन्ना प्रमुख बना लिए, तो बिना संगठन के भी इतना अच्छा प्रदर्शन बता रही है कांग्रेस की हमारा, मतलब संगठन को लेकर BJP जिस तरीके से सवाल।
इस चुनाव में जनता ने पन्ना प्रमुख का पन्ना ही फाड़ करके फेंक दिया। जो भी BJP के जो जो प्रदेश अध्यक्ष हैं, सुभाष बराला, वो पचास हजार से हारते हैं, धनखड़ वहाँ पैंतालीस हजार से हारते हैं, जो खुद इस समय प्रेजेंट मुख्यमंत्री हैं और जो प्रेजेंट में प्रदेश अध्यक्ष में BJP के, वो अपने बूथ से नहीं जीतते, अपने गांव से नहीं जीतते, अपनी विधानसभा से नहीं जीतते, तो कहाँ है पन्ना प्रमुख? ये सब ढकोसला पूरी तरह से फाड़ के फेंक दिया जनता ने।
लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद अब सरकार ने जिस तरीके से प्रदेश के तभी आईएएस अधिकारी और पुलिस अधीक्षकों को कह दिया कि 9 से 11 जनता की समस्या सुने और जो पीपीपी में जो दिक्कतें आ रही हैं उसको सुने, तो क्या लगता है कि ये नतीजों के बाद जो चुनाव हुआ है उसमें कहीं ना कहीं जनता ने जो है इसको लेकर?
ये इनकी बौखलाहट है और आनन फानन में उल्टे सीधे फैसले करने की जैसे इनकी आदत है। साढ़े नौ साल बैठे रहे। हुड्डा साहब ने जो सौ सौ गज के प्लॉट की स्कीम जो गरीब लोगों के शुरू की थी, तीन लाख बानवे हज़ार प्लॉट तो उन्होंने बांट दिए थे, बीस हज़ार जो प्लॉट थे उनको चिन्हित कर दिया था, उनकी रजिस्ट्री नहीं हो पाई थी। इन्होंने सरकार में आते ही तुरंत उनको बैन कर दिया। साढ़े नौ साल तक तो बैन करके रखा। आज अब जब इलेक्शन दो महीने बाद है तब इनको सुध आई है। अब कह रहे हैं कि हम उनको जो हुड्डा साहब ने चिन्हित किए थे, हुड्डा साहब की सरकार का, इनका नहीं है, इनका एक सिंगल प्लॉट नहीं है, इनकी सरकार ने एक सिंगल प्लॉट कोई नहीं दिया। ये वो प्लॉट हैं जिनकी बात कर रहे हैं जो हुड्डा साहब के समय में मंजूर थे, जिनकी रजिस्ट्री होने की थी, जो इन्होंने रोक दी गई, और वो प्लॉट हैं जिनके इन्होंने कब्जे रोक दिए। जो एक कब्जा देने की बात कर रहे हैं, ये वो प्लॉटों के कब्जा अब देने की बात कर रहे हैं जो साढ़े नौ साल से इन्होंने कब्जा देने से बंद कर दिए थे। ये दलित विरोधी पार्टी है। इन्होंने आज ये ड्रामा कर रहे हैं, परिवार पहचान पत्र इनको आज याद आ रहा है, इनके त्रुटियां नहीं पता कितना सारे मीडिया में, अखबारों में, सब जगह किस तरह से आया। परिवार पहचान पत्र का, प्रॉपर्टी आईडी का, जो पोर्टल का, इनकी जो सारी कमी नब्बे से पचानवे परसेंट, सैकड़ों करोड़ रुपए इन्होंने स्वाहा कर दिया जनता का। उस एजेंसी को, उस एजेंसी को दंडित करना चाहिए था और जनता को, जनता की रेल बना रखी है पूरी तरह से, भाग दौड़ भाग दौड़, कभी वहाँ डीसी के ऑफिस जा रहे हैं, कभी एसडीएम के ऑफिस जा रहे हैं, ये पूरा ड्रामा कर रखा है इन्होंने। आज ये पूरी तरह से एक्सपोज हो गए हैं हर हर चीज़ में। अब इनका चेहरा बेनकाब हो गया जनता के सामने, इनका कोई काम नहीं चलना, इनको बुरा इनकी हालत होनी है। ये कहीं भी दूर दूर तक इनका कहीं दिखाई नहीं देना इस चुनाव में।
आखिरी सवाल लूंगा सर, अ, सरकार जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि अल्पमत में आ चुकी है और राज्यपाल से भी आपके पार्टी के दो विधायक मिले थे, आगे क्या रणनीति रहेगी सर?
देखिए, ये तो बहुत बेशर्म सरकार है, नैतिकता नाम के इनके कोई है ही नहीं। ये सारी जनता को पता है, सारे देश को लोगों को पता है, सारे मीडिया को पता है।
कांग्रेस के तीस विधायक हैं, तीन इंडिपेंडेंट ने समर्थन दिया, तैतीस हो गए, दस जेजेपी के तिरतालीस, एक अभय सिंह चौटाला और एक बलराज कुंडू पैंतालीस। अट्ठासी में से पैंतालीस विधायक विपक्ष के साथ हैं। इनके पास चालीस, अभी इकतालीस हो गए और दो और हैं, एक नैनपाल रावत और एक गोपाल कांडा, इनके पास तिरतालीस हैं। हमारे पैंतालीस में जो वरुण चौधरी जो मेंबर पार्लियामेंट बन गए, उनको सीट खाली करनी पड़ेगी, तो अभी भी हम चवालीस हैं या तिरतालीस हैं। तो ये बहुमत में है नहीं, अल्पमत में सरकार, इनके डिसीजन सारे गलत हैं, इलीगल हैं, अवैध हैं। ये पहले अपने आप को बहुमत की सरकार साबित करें। ये हॉर्स ट्रेडिंग चल रही है, खरीद फरोख्त चल रही है, जेजेपी के विधायकों को खरीदने का प्रयास किया जा रहा है, उनसे इस्तीफा दिलवाने की बात की जा रही है। तो ये ये हर तरह इन हथकंडों को रोकने के लिए ही हमने मांग की गवर्नर से कि यहाँ पर प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाए और फ्रेश जन आदेश लिया जाए जनता का, जिससे दूध का दूध पानी का पानी हो। ये जो अल्पमत की सरकार है, ये अवैध सरकार है, अवैध इसके फैसले हैं, इनको तुरंत इन पर लगाम लगनी चाहिए।
दोबारा मिलेंगे आप राज्यपाल से?
राज्यपाल को हमने दे रखा है, लेकिन राज्यपालों का किस तरह से राजनीतिक इस्तेमाल हो रहा है मोदी जी की सरकार में तो सर्वविदित है। राज्यपालों को तो उनको सरकार तोड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। राज्यपाल की किसी की कोई पद की गरिमा छोड़ी है इस सरकार ने? हर जगह कितने प्रदेशों में सरकार गिराई है, राज्यपाल को इस्तेमाल, गवर्नर हाउस इनका जो है एक ऑफिस का वो बना दिया इन्होंने।
तो ये थे हमारे साथ हरियाणा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष उदयभान, जिनका साफ तौर पर कहना है कि सरकार जो है वो अल्पमत में आ चुकी है, लेकिन उसके बावजूद भी जिस तरीके से दूसरे जो पार्टी के विधायक है उन उनको उनके इस्तीफे दिल, दिलवाने के लिए दबाव जो है वो सरकार बना रही है और हॉर्स ट्रेडिंग करने के आरोप भी जो है वो कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष उदयभान की ओर से लगाए गए हैं। चंडीगढ़ से वीडियो जर्नलिस्ट जतिन के साथ साहिल रुखाया, इंडिया न्यूज़।